कौन बनाता है दुबई के शेखों के लिए सोने की गाड़ी कितना लगता है? GOLD आये जानते हैं 10 Facts इसके बारे में Fait number 1 यह सोने की कारे दुबई के कहीं सेखों के पास हैं और वे अपने रहीस दिखाने में कोई कमी नहीं छोड़ते है Fact No.2 कुछ शेक तो विदेश यात्रा के दोरान भी अपने इन कारों को साथ ले कर जाते है Fact No.3 दुबई की सड़कों पर आपको आसानी से ये गोल्ड की कारे दिख जाएंगी Fact No.4 गोल्ड की कार कोई कार मैनुफेक्चर ना बनाते हैं और ना ही स्पेशल ओडर पर डिजाइन करते है Fact No.5 ये कारे खरीदने के बाद शेक खुद अपने अंदाज में डिजाइन करवाते हैं और उन्हें सोने की कार में बदल देते है Fact No.6 सोने की कार बनाने के माहिर कारिगर दुबई में मुझूद है Fact No.7 ऐसी कारों को तियार करने वाले जदातर शेकों के करमचारी ही होते हैं और बड़ी ही बारीकी से कई दिनों की मेहनत के बाद इन कारों को बदला जाता है Fact No.8 ऐसी एक कार को तियार करने में अधी किलो तक सोना लग जाता है वहीं कुछ लोगों ने दो किलो तक सोने का इस्तमाल कर ऐसी कारों को डिजाइन करवाया है Fact No.9 इनमें गोल्ड का पानी चड़ाया जाता है इसलिए इसकी परत को ज्यादा मोटा नहीं किया जा सकता है Fact No.10 ज्यादा मोटा करने पर परत के पपड़ी बंद कर गिरने का डर रहता है दोस्तो आपको यह जानकारी कैसी लगी इस वीडियो को लाइक, शेर, सस्क्राइब जरूर कर दो